जह हिंदोस्तों वेलकम एक टुमाइड यूटूब चैनल सो हे गाइस एक बाफ फिर से उपस्तितुमें आप सभी के साथ दा हिंदू के एडिक्टोरियल के साथ तो चली दोस्तों आज के दा हिंदू के एडिक्टोरियल को एनलेसिस करते हैं और देखते हैं क्या है आज ब्लोवर का खुलासा और भारत सरकार तो ऐसा आज का टॉपिक है आए जानते हैं इसके बारे में क्या यह कहने की कोसिस कर रहे हैं तो देख लिजिए दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे सरकार और टुटर को जनता को यह भरोसा दिलाना चाहिए कि उप्योग करताओं के डेटा की गवपनिता को लेकर कोई धिलान नहीं बढ़ती चाहिए तो अच्छा यह सब टॉपिक है किस रेफरेंस में यह सारी चीजे बात करी जा रही हैं दोस्तों आई एसको डेप में ज रखने के लिए मजबूर करने और इस तरह उसे एजेंट का इस प्लेटफार्म के उप्योग करताओं के डेटा तक पहुंचना संभाव होने संभादी कुलासा इस देश के लोकतंत्र की सेहत को लेकर जरा से भी चिंतित रहने वाले किसी वी व्यक्ति के कान खड़े कर देन प्रकार की दरकार की है त опять कहीं ऊट कितिर की ओर से भी इस प्रकार की कोई बात भी हुई नहीं इसके बैप्रित हुआ कि अभी खामोजी है लेकिन हाल के वर्सों में जिस तरह से इस किस्म के मामले सामने आए हैं उसे देखते हुए यह साथ बहुत ही धायरत अंगेज नहीं है कि यह खुलासा पिछले महिने अमेरिकी सरकारी अजनसी और कांग्रेस के समितियों के सामने किया गया था लेकिन CNN और The Washington Post द्वारा पिछले हफ़े इस बारे में खबर चापे जाने के बाद यह मामला लोगों के सामने आया इसके बाद आगे यह भी बताया दिया है इसमें कि यह खुलासा करने वाले विसल व्लोवर साइबर सुरच्छा विसेसर जब पीटर मुझ जाटकों हैं जिन्होंने नवामबर 2020 में सुरच्छा एवं गौपनीता से जोड़ी चुनोतियों से निपटने के लिए जैक डोरसी द्वारा संचाली ते ट्वीचर की मदद करने के लिए लाया गया था उन्हें इस साल की सुरवात में स्री जोरसी के उत्रादिकारी परागगरवाल ने निकाल दिया था कुलासे की खबरों में बदाया गया कि ट्वीचर ने अपने छोटे से कारकाल के दवरान स्री जाटको ने पाया कि इस प्रौपचाली सोसल मेडिया प्लेटफॉर्म को सुरच्छा समादी अपनी कमजोरियों को दूर करने के लिए अभी काफी लंबा सफ़र तर जो सफर है बारी दुनिया को एक बहुत ही अलग संदेश दिया है और इस तरह उसने उप्यों करताओं से लेकर निवेसकों तक संघीर व्यापार आयोग से लेकर एलाउन मास्क जो हाल तक इस सोसल मेडिया नेटवर्क को खरीदने के इच्छों कि थे तक सभी को धोक्री में रखा है छोड़ा सा पहलू हो लेकिन यह चिंता जनक रूप से दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के लिहास से स्रिजटकों के मुतावित के प्रकरणों से यह पता चलता है कि ट्विटर में बिदेशी खूपिया एजनसी की घुसपैट थी और यह ट्विटर लोकतंत्रिक सासन क को खत्रा पहुचाने की कवायाद में भागी राता के दाएरे में आता है निश्यत रूप से उनके कुलासे की इस हिसे जिसकी सबसे महत्पूर्ण पंक्ती है भारा सरकार ने चुचर को कुछ खास लोगों को लिए मजबूर किया जो सरकारी एजन्ट है और उन्हें ट्वि और यह कि सरी जटकों जिस एजेंट का जिकर कर रहे हैं वह तहीं शीकाया तजिकारी तो नहीं भारत में काम कर रहे है सोसल मेडिया नेटवर्ण को पिछले साल बनाए गए नए कानूनों के मुतावित निक्त करना जरूरी है साथ हुआ लग सकता है कि इस एजेंट के पास समेदन से डाटा तक पहुँच सकने का मौका टूटर की अपनी खामियों का नतीजितन आया फिर कह सकते हैं खामियों का नतीजा है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं वहीं लास्ट में यह भी का जा रहा है कि इसलिए इस मामले पर एक स्पस्टी करन बेहत जरूरी है हाल के बर्सों में सरकार अपने अलोचकों को सोसल प्रेटफॉर्म पर ब्लॉक करने के लिए बेहत व्यागर रही है साथी उप्यों करता हूं कि सम्मेदन से डेटा तक बेध साथ दिलाएं कि वह वाकई में व्यक्ति को बोलने की आजादी और निस्ता के अधिकारों के प्रती सजग हैं तो यहां पर काफी खुपसूरत तरीके से आज का एडिटूरियल था दोस्तों और यह कहीं कहीं हमारे जियस पेपत्री से अच्छी तरीके से रिलेट करता है सा निस्या है और भारत जो सरकार है वो अपनी लेबल के अपनी नादरीतों के लिए क्या कर सकती है इन सारी चीजों के बारे में इस पार्टिकुलर एडिटूरियल में बताया गया है वर भारत जेकन करता ही जड्यों के सिर्का करसे रहाँ आपनी रिलेखाश्य करता है य। खर्ठा जा करते हैं 1 तर त उम चांव अक्डिंटल के इन स्थ में आर गया सा साल। के अक्टियम चीटिए क्या बेंड करते हैं, मिल दे किसी नेक्स वीडियो में, so till then take care and see you, जाहें.